चै वर्सों से लगातार भाटा पारा का गौरवना आधार शिला रेसिडेंशियल गम डे बोर्डिंग स्कूल दो वर्सों से लगातार मुख्यमंत्रियों द्वारा एकेडमिक एक्सिलेंस अवार्ड से सम्माने नवदय हिद्दू कोचिंग की विवस्था सिंगल से टिंग अरेंडमेंट के साथ स्वच्छो आतावरण में भविश्य निर्मान फुल डक्टिंग एसी के साथ चात्र चात्राओं के लिए हॉस्टल फेसलिटी विदा नूट्रीशन फूर्ड पूरे जिले में बस सुविधा उपलाब रेगुलर स्विमिंग क्लासेस के साथ स्मार्ट क्लास वर नौ निर्मान वैज्ञानिक सोच को भढ़ावा देता तो आज ही संपर करें अपने बच्चों के भविश्य को एक मजबूत आधार देने के लिए आधार शिला रेसिडेंशिल कमडे बोर्डिंग स्कूल ग्राम भीजा भाट भाठा पारा बलोदा बजार नमस्कार आप देख रहे हैं आरजी रम जाजर और मैं हूँ पुकरा सिंग गुरुना महमारी के फैलाओ को रोकने आने को प्रयास जारी है परंतु आमजनमानस की आर्थिक स्थिती में सुधार हेतू बैंकों की कारिशली पर सरकार ने प्रतीबंध हटाया कई शर्तों के साथ परंतु इन दिनों इस शेत्र में भी बिना नियम कानून के गरवा चाल चलते देखे जा रहे हैं देखे आरिपूर आप देख सकते हैं कि किस तरह सुबिरे से लेकर शाम तक लोगों की किस तरीके से शेत्र में भीड रहती है ना तो खड़ा होने की वहाँ पर वेवस्था है और ना ही कहीं पर बैठने की वेवस्था वहाँ पर रुकने की तो कोई सुबधा नहीं जहाँ पर सैक्णों लोग सुबा से भिंड लगा रहे हैं और एक दूसरे को धक्कम की करते हुए अंदर जाने का प्रयास कर रहे हैं बैंक दौरा कोई भी प्रकार की वेवस्था या सुरक्षा गार्ड यहाँ पर तैनात नहीं किये गए हैं जिसके वज़े से यहाँ पर लोगों की भीड बहुत जादा और जादा रहती है जिससे लोगों में हमारी फैलने का खत्रा लगातार बना हुआ है सोसल डिस्टेंसिंग का किस तरीके से माखौल इस शेत्र में उड़ाया जा रहा है आप स्वयम देख सकते हैं बेवे तरह से रंजीत बंजारे की रिपोर्ट आर जे रमजाजर